बिस्मिल्ला इरह्मान इरहीम असलाम अलेकुम लेक्चर नमबर 53 सब्जेक्ट स्टेटिक क्लास फर्स्ट यर चेप्टर नमबर 5 पेज नमबर 252 कोर्श नमबर 35 दा फालुविंग फिगर गिव दे अवरेज प्राइस इन यूके फार बीफ एंड मतन के मारे पास बीफ और मतन की प्राइस गिवन है यहर भी बिटा मारे पास गिवन है 1937, 1938, 1939, 1940 बीफ की प्राइस के है 61, 62, 61 और 72 मतन की प्राइस है 73, 62, 68 और 85 कंस्ट्रक्ट इंडेक्स नमबर हमने index number मालूम करना है of meat meat का price given weight जबके weights हमारे पास given at 2 and 1 for beef and mutton respectively take the year 1937 as base कि हमने 1937 year को base लेने तो बेटा अगर 1937 हमारे पास base है तो इसकी price के अखल आएगी base को हम not say note करते हैं तो इसकी price P not हो जाएगी तो P not किसकी equal आगया 6173 P not 6173 309 यह मारे पास first current है इसको क्या करेंगे पिटा P1 से रिनोड क्रेंगे इसकी price क्या होगी P1 तो P1 क्या हो जाएगा 62 62 next मारे पास 1938 यह मारे पास second current है इसकी price के अखल आएगी P2 तो पी 2 क्या आगया 61 68 के equal next 90 40 है तो यह मारे पास third current है तो इसकी price क्या कर आएगी P3 तो P3 किसके एकल आगया 72? 85 के एकल आगया जबके weights, weights को हम क्या कहते हैं? बेटा W कहते हैं 2 and 1 तो weights की जवाब पर 2 and 1 आजाएगा जब भी बेटा कोश्चन में weight आता है तो हम कौन सा method लगाते हैं? हो सोट बजर method लगाते हैं उसका formula क्या होता है? बेटा P0 N is equal to submission PN by P0 W बेटा by submission W multiplied by 100 अब हमने किसी एर के लिए मालूम करना है? 38 के लिए मालूम करना है, 39 के लिए और 9040 के लिए मालूम करना है तो बेटा 39 8 के लिए जब मालूम करेंगे तो जहां पर N यूजर है वहां पर क्या put करवा देंगे? क्योंकि हमारे पास 98 1st करना है, पहला करना है तो फार्मूलों बेटा जहां पर N यूजर है वहां पर 1 put करवा दिया तो फार्मूला क्या बनेगा? submission P1 divided by P0 W divided by submission W multiplied by 100 हमने क्या चाहिए इसके लिए बेटा P1 divided by P0 multiplied W चाहिए तो टेबल बनाएंगे P1 divided by P0 multiplied by W P1 की तमाम values को divide करेंगे P0 की तमाम values के साथ और multiply करवाएंगे W की तमाम values के साथ P1 की value हस्ट के है 62 divided by 61 multiplied by W कितने 2 तो मारे पास sensor आएगा 2.092 उसके बाद next बेटा 62 divided by 73 multiplied by W कितने 1 62 divided by 73 multiplied by 1 तो मारे पास sensor आएगा 0.8492 हमें क्या चाहिए बेटा P1 divided by P0 multiplied by W का सम चाहिए तो इसकी value को plus कर लेंगे 2.092 plus 0.2.012 plus 0.8492 तो मारे पास sensor आजाएगा 2.882 तो बेटा submission P1 divided by P0 W की जवाब इसकी value पुट करवा देंगे 2.82 divided by submission W तो बेटा W का सम कर लेंगे 2 plus 1 के आजेगा 3 submission W किसके equal आगया 3 तो submission W की जवाब इसकी value 3 पुट करवा देंगे multiplied by 100 as it आजाएगा अब 2.882 को divide करेंगे बेटा 3 पे तो मारे पास answer आएगा 0.9607 multiplied by 100 as it आगया अब 0.9607 multiply हो रहा है बेटा 100 के साथ तो मारे पास 90,382 की values निकल आएगी जो किसके equal है and x number 96.07 के equal है उसके बार बेटा हम क्या करेंगे जहां पे any use हो रहा है वहाँ पे 2 put करवा देंगे फार्मूला क्या बनेगा submission P2 by P0W by submission W multiplied by 100 submission P2 by P0W by submission W multiplied by 100 जहां पे any use हो रहा है वहाँ पे 2 put करवा देना है अब table क्या चाहिए बेटा P2 by P0 multiplied by W by submission W table क्या बनाएंगे बेटा P2 by P0 multiplied by W गा table बनाएंगे P2 by P0 multiplied by W अब P2 की वैलू के है 61 P0 के है 61 61 divided by 61 multiplied by W कितना है 2 तो मारे पास आंसर के आएगा 2 next बेटा 68 divided by 73 multiplied by 1 तो आंसर आएगा 0.9315 हमें क्या चाहिए P2 divided by P0 multiplied by W का sum चाहिए तो बेटा इसकी वैलू को प्लस कर लेंगे 2 plus 0.9315 तो मारे पास सम निकलाएगा 2.9315 तो समिशन P2 divided by P0 W की जगाब उसका sum पूट कर वा देंगे तो उसका sum में बेटा 2.9315 आजाएगा divided by समिशन W समिशन W कितना था बेटा 3 multiplied by 100 as it अब 2.9315 डिवाइड हो रहा है 3 पे तो डिवाइड करेंगे बेटा 0.9771 आजाएगा multiplied by 100 as it अब 0.9771 multiply होगा 100 के साथ 97.71 हमारे पास 9039 एर की index नमबर हमारे पास निकलाएगा अब किसका मालूम करना है 9040 का तो यह हमारे पास 3rd करंड है तीसरा करंड है तो बिटा जहां पे फार्मूले में एनी यूज हो और आप वहां पे हम क्या करवाएंगे 3 put करवा देंगे अब तो P03 divided by submission P3 divided by P0 W divided by submission W multiplied by 100 तो यह फार्मूला बन जाएगा इसके लिए हमें कुछ सा टेबल चाहिए P3 divided by P0 multiplied by W का टेबल चाहिए तो बिटा टेबल बनाएंगे P3 divided by P0 multiplied by W P3 की तमाम वैलियूज को डिवाइड करेंगे P0 की तमाम वैलियूज के साथ और multiply करवाएंगे W की तमाम वैलियूज के साथ 72 divided by 61 multiplied by 2 72 divided by 61 multiplied by 2 तो 2.3606 आ जाएगा 85 divided by 73 multiplied by 1 तो हमारे पास 1.1643 आ जाएगा हमें इसका क्या चाहिए बेटा सम चाहिए तो इसकी वैलियू को प्लस कर लेंगे 2.3606 प्लस 1.1643 तो सम आ जाएगा 3.5249 तो बेटा समिशन P3 divided by P0W की जवाब इसके सम पूट करवादेंगे 3.5249 divided by समिशन W की इकोल है 3 के तो इसकी जवाब पे 3 आ जाएगा multiplied by 100 3.5249 को divide करेंगे 3 पे 1.1749 आ जाएगा multiplied by 100 as it अब 1.1749 को multiply करवाएंगे 100 के साथ तो हमारे पास 3rd grand की हमारे पास value निकल आएगी जिसे हम 90 40 यर कहते हैं उसकी index नमबर हमारे पास आ गया बेटा किसकी इकोल है 117.49 की इकोल है उसके बार next question है question number 36 given the following information की following information हमारे पास given है W is equal to P not Q not जिसे हम P not Q not के इकोल है 1894.5 1830 416 3168 48 99.51 आए की इसकी इकोल होता है P android by P not multiplied by 100 इसकी value भी गया है 100.08 100.98 100.72 115.53 95.83 99.51 compute cost of living index हमने cost of living index number मालूम करना है by family budget method family budget method से तो बेटा family budget method का फार्मूला क्या होता है P not N is equal submission W I divided by submission W तो W की value given है बेटा 1894.5 जो मारे पास given थी 1830 416 3168 48 99.51 I की value भी मारे पास बेटा question में given थी 100.08 100.98 100.78 115.53 95.83 99.51 हमें formula में क्या चाहिए W I का sum चाहिए तो बेटा सबसे पहले table बनाएंगे W I इसका क्या मतलब है कि W की तमाम values multiply हो रहे हैं I की तमाम values के साथ 1894.5 multiplied by 100.08 तो क्या आजाएगा 189601.56 next बेटा 1830 multiplied by 100.98 184793.40 आजाएगा 416 multiplied by 100.72 तो क्या आएगा 41899.52 आएगा next बेटा 3168 multiplied by 115.53 तो 365 double triple 9.04 आजाएगा next बेटा 48 multiplied by 95.83 तो क्या आजाएगा बेटा 4599.84 next बेटा 99.51 multiplied by 99.51 तो मारे पास value क्या आएगी 99.02.24 आजाएगा बेटा क्या चाहिएगा WI का सम चाहिए तो WI की तुमाँ values को plus कर लेंगे 189601.56 plus 184793.40 plus 41899.52 plus 365999.04 plus 4599.84 plus 99.02.24 तो मारे पास आंसर आएगा बेटा समिशन WI 796.795.38 आजाएगा तो समिशन WI की जब उसका सम पूट करवा देंगे 796.795.38 divided by समिशन W तो बेटा W का सम कर लेंगे यह गलती से मैंने आएके नीचे लिख दिया यह W का सम 1894.5 plus 1830 plus 416 plus 13168 plus 48 plus 99.51 तो क्या आजाएगा 7456.01 जो बेटा मेरे मुझसे गलती से आएके नीचे लिखा गया सम लेकिन आपने W के नीचे लिख लेना है क्या आया 7456.01 आगया तो बेटा समिशन W की जबाब उसका सम पूट करवा देंगे 7456.01 अब 796.795.38 डिवाइड हो रहा है बेटा 7456.01 पे तो मारे पास cost of leaving index निकल आएगा household budget method से किस के इक्वल है 106.86 के इक्वल है होके बेटा अलाह आफीज